ये मंजिलें भी न बड़ी ज़िद्दी होती है, हासिल ये कहाँ नसीब से होती है। ये मंजिलें भी न बड़ी ज़िद्दी होती है, हासिल ये कहाँ नसीब से होती है। लेकिन वहाँ तूफ़ान भी हार जाते हैं मेरे दोस्तों, लेकिन वहाँ तूफ़ान भी हार जाते हैं जहाँ कश्तियाँ जिद पे होती है, जहाँ कश्तियाँ जिद पे होती है। जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel think smart study में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान police सीरीज़ में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम, जिसमें आपको वस्तुनिष्ठ प्रश्न 10 प्रश्न दिए जाएंगे और जहां तक मेरा मानना है प्रस्तावना से संबंधित सभी कुछ इन 10 प्रश्नों में समेट लिया जाएगा। तो बिना देरी किए हुए हम प्रारंभ करते हैं। आज हमारा पहला प्रश्न है, भारतीय गणतंत्र की भारतीय गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को सही को सही संवैधानिक वस्तु वस्तु स्थिति क्या थी? सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? तो आपको 26 जनवरी 1950 की प्रस्तावना के सम प्रस्तावना आपको ध्यान में होनी चाहिए, तभी आप इस प्रश्न का जवाब दे पाओगे। तो पहले हम उस प्रस्तावना की बात कर लेते हैं। 26 जनवरी 1950, यानी कि 26 जनवरी 1950 को क्या नहीं था? बयालीसवां संविधान संशोधन नहीं हुआ था, जिसमें तीन शब्द जोड़े गए थे। कौन कौन से शब्द जोड़े गए थे? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष। कौन कौन से? पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया एक तो, एक समाजवाद शब्द जोड़ा गया, समाजवादी शब्द जोड़ा गया था एक तो, और तीसरा कौन सा? अखंडता शब्द, अखंडता शब्द। और ये बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था 1976 में हुआ था। तो आपको आज की जो प्रस्तावना है उनमें इन तीनों शब्दों को हटाना है। और क्या था उस समय? तो इसका सही आंसर है क्या हो सकता है? लोकतंत्रात्मक गणराज्य ये था, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। पंथ निरपेक्ष शब्द उस समय नहीं था क्योंकि ये बयालीसवें संविधान संशोधन से जोड़ा गया था। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी, समाजवादी शब्द उस समय नहीं था। तो ये दो ऑप्शन तो ऐसे ही कट जाते हैं, ठीक है।
लोकतंत्रात्मक गणराज्य, इनके अलावा भी उस समय क्या था, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द भी था। तो इसका सही आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। ठीक है, तो समझ में आ गया होगा। देखिए दोस्तों, इस तरह के प्रश्नों को हल करने के लिए आपको प्रस्तावना याद होना अत्यंत आवश्यक है। और इस समय यदि आपको प्रस्तावना बिल्कुल एक्यूरेट एक फ्लो में याद नहीं है तो आप प्रस्तावना को अपने सामने रखिए और इन प्रश्नों को हल करने का प्रयत्न कीजिए। ठीक है दोस्तों, बाकी आपको प्रस्तावना याद करनी पड़ेगी, उसके पश्चात ही आप सभी सवालों को अच्छे से कर पाओगे कॉन्फिडेंटली। दूसरा प्रश्न है हमारा, भारत के संविधान के निर्माताओं का मत। भारत के जो संविधान निर्माता थे, निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? किसमें प्रतिबिंबित होता है? यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि जिन्होंने प्रस्तावना बनाई है, प्रस्तावना प्रस्तावना का निर्माण किया है, यानी कि संविधान का निर्माण किया है, संविधान का निर्माण करने वालों का जो उनकी इच्छाएं क्या थी, प्रस्तावना से किस तरह, मतलब संविधान से किस तरह की वो उम्मीदें रखते थे, वो उसका प्रतिबिंब उनको कहाँ पर नजर आता है, हमें कहाँ पर नजर आता है। तो इस देखिए, उद्देशिका, ऑप्शन ए उद्देशिका, मूल अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व और मूल कर्तव्य। तो इसका सही आंसर क्या होगा, सोचिए। मूल अधिकार से हमें ऐसा पता चलता है कि ये संविधान निर्माताओं की इच्छाएं हैं इसमें, हा? नहीं, पूरे संविधान का जो निचोड़ आता है वो आता है कहाँ से, उद्देशिका में, जिसे हम क्या कहते हैं, प्रस्तावना या फिर preamble कहते हैं। संवैधानिक शब्दों में संविधान उद्देशिका, संवैधानिक आधार पर इसको उद्देशिका कहा जाता है। प्रस्तावना हम व्यवहार में इसको बोल सकते हैं। तो इसका सही आंसर है, यानी कि जो संविधान निर्माताओं का जो आंतरिक प्रतिबिंब या उनकी जो इच्छाएं हैं वो कहाँ झलकती है, उद्देशिका में है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा भी है कि आवश्यकता पड़ने पर प्रस्तावना या उद्देशिका के आधार पर संविधान की व्याख्या की जा सकती है या की जाएगी। अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर थ्री। प्रश्न नंबर तीन है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में, भारत के संविधान की प्रस्तावना यानी कि वही उद्देशिका में कितने प्रकार का न्याय, स्वतंत्रता, समानता एवं भ्रातृत्व का उसी क्रम में उसी क्रम में उल्लेख किया गया है। ठीक है, यानी उसी क्रम से मतलब किस क्रम में, जो अपने ऑप्शन में है। ठीक है, यानी कि क्या न्याय तीन है, स्वतंत्रताएं क्या पांच तरह की है, समानताएं क्या दो तरह की है, भ्रातृत्व क्या एक तरह का है। तो इस तरह से आपको इस सवाल का जवाब देना है। तो आपको वही बात है, यहाँ पर preamble आपको कंठस्थ होनी चाहिए। तो पहले बात करते हैं हम न्याय की। न्याय कितने प्रकार का है? न्याय तीन प्रकार के न्याय दिए गए हैं। किसमें? प्रस्तावना में। कौन से? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय। स्वतंत्रता की हम बात करते हैं तो स्वतंत्रताएं कितने प्रकार की बताई गई है इसमें? पांच प्रकार की स्वतंत्रताएं बताई गई है। कौन कौन सी? इसमें विचार, अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, विश्वास, धर्म, धर्म की स्वतंत्रता होती है, और उपासना की स्वतंत्रता, उपासना। ठीक है, तो न्याय कितने प्रकार के बताए गए? तीन प्रकार के, और स्वतंत्रता पांच प्रकार की। इसके बाद में हम बात करते हैं समानता की। तो समानता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता, दो प्रकार के क्या बताए गए? समानता, यानी कि प्रतिष्ठा और अवसर की समता, अवसर की समता जिसे हम समानता कहते हैं। इसके बाद भ्रातृत्व, भ्रातृत्व सिर्फ एक प्रकार का बताया गया है और वो कौन सा है? बंधुत्व। कौन सा? बंधुत्व। बंधुत्व का भाव इसमें जोड़ा गया है। ठीक है, जिसको बंधुता हम कहते हैं, बंधुता के लिए यानी कि जो व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए। तो ये क्या है? भ्रातृत्व का भाव है, बंधुता बढ़ाने का। तो इसमें सही आंसर है न्याय कितने प्रकार का है? तीन प्रकार का है, तो ये सभी कट हो जाएंगे। ठीक है, और इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार। उद्देशिका के संबंध यानी उद्देशिका मतलब, एक मिनट, उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। जो ये स्टेटमेंट दिए हुए हैं, कथन दिए हुए हैं, इन पर हमें विचार करना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव, उद्देश्य प्रस्ताव, नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव अंततोगत्वा उद्देश्य का बना, यानी कि जो नेहरू जी ने उद्देश्य प्रस्ताव दिया वो क्या आने वाले समय में उद्देश्यिका के रूप में स्थापित हुआ? इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। क्या प्रस्तावना को हम, प्रस्तावना के उल्लंघन पर, उल्लंघन होने पर क्या हम उसे न्यायालय में चैलेंज कर सकते हैं? क्या उसकी सुरक्षा के लिए हम न्याय में, न्यायालय में उसको, न्यायालय में उसके लिए रिट लगा सकते हैं या न्यायालय उसके लिए रिट जारी कर सकता है? इसका संशोधन नहीं किया जा सकता है। क्या इसका संशोधन नहीं हो सकता है? संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को ये रद्द नहीं कर सकता है। विशिष्ट प्रावधानों को ये रद्द नहीं कर सकता है। तो कूट है केवल एक और दो, केवल एक दो चार, केवल एक दो तीन, केवल दो चार, दो तीन और चार। तो बात करते हैं हम पहले कथन से, ठीक है। तो हमारा जो पहला कथन है, नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव, यानी कि नेहरू जी ने इस उद्देश्य प्रस्ताव को कब रखा, किसमें? संविधान सभा में। संविधान सभा में इस उद्देश्य प्रस्ताव को रखा तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। इस उद्देश्य प्रस्ताव को रखा और ये पास कब हुआ? बाईस जनवरी, बाईस जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को इसको पास कर दिया गया, ठीक है। बाईस जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को ये पास हो गया, यानी कि उद्देश्य प्रस्ताव किसमें, उद्देश्य उद्देशिका के रूप में प्रतिस्थापित कर दिया गया। कब? बाईस जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को। इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है, इसे बाद में देखेंगे। इसका संशोधन नहीं किया जा सकता है। यदि संशोधन नहीं किया जा सकता तो बयालीसवां बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत हम समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और बंधुता जैसे शब्दों को, ओ सॉरी, अखंडता जैसे शब्दों को हम इसमें, इस प्रस्तावना में नहीं जोड़ते। समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, ये तीन शब्द जोड़े गए थे, ठीक है, नहीं जोड़े जाते। तो ये कथन भी बिल्कुल गलत है, ठीक है, ये कथन बिल्कुल गलत है, ये कथन सही है, नहीं किया जा सकता है, बिल्कुल किया जा सकता है। संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को ये रद्द नहीं कर सकता है, ठीक है, क्योंकि ये वाद योग्य नहीं है। इसके आधार पर हम क्या कर सकते हैं, संविधान की व्याख्या कर सकते हैं, लेकिन संविधान के जो प्रावधान है उनको ये इसके आधार पर रद्द नहीं किया जा सकता, उनकी व्याख्या की जा सकती है। तो ये भी सही है, नहीं किया जा सकता है, इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है। अब इस पे हम बात करते हैं। न्यायालय ने ये साफ शब्दों में कहा है, कौन से, केशवानंद भारती बनाम भारत संघवाद 1973 में ये स्पष्ट किया है कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का हिस्सा है। क्या है? संविधान का हिस्सा है, लेकिन प्रस्तावना में उल्लेखित शब्दों के आधार पर कोई भी व्यक्ति प्रस्तावना के संरक्षण के लिए न्यायालय में प्रस्तुत नहीं कर सकता या न्यायालय में इसे चैलेंज नहीं कर सकता है। तो ये न्याय योग्य नहीं है, यानी कि इसका संरक्षण न्यायालय नहीं करता है। तो एक दो चार ये सही है। तो सही ऑप्शन कौन सा है इसमें? केवल एक दो और चार। तीसरा ऑप्शन इसमें गलत है क्योंकि इसमें संशोधन किया जा सकता है। आर्टिकल 368 के तहत संविधान में हम संविधान में 368 के तहत संशोधन किया जाता है और उसी 368 के तहत प्रस्तावना में भी संशोधन किया गया था बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत। अगला हमारा प्रश्न है, पांचवा प्रश्न हम देखते हैं, भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? कौन कौन धर्मनिरपेक्ष शब्द का शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? देखिए दोस्तों, पहले हम धर्मनिरपेक्ष शब्द को समझ लेते हैं। हम अक्सर सुनते हैं दो शब्द, एक तो धर्मनिरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष और दूसरा शब्द सुनते हैं हम पंथ निरपेक्ष। अक्सर हम इन दोनों को एक ही समझने की गलती करते हैं। जनरली 99% इन लोग या जो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं वो भी इनको एक ही समझते हैं। धर्म निरपेक्ष और पंथ निरपेक्ष, जो हमारी प्रस्तावना या जो संविधान में जिस शब्द का प्रयोग किया गया है वो है कौन सा? पंथ निरपेक्ष शब्द, जिसका अंग्रेजी वर्ड है सेकुलर। पंथ निरपेक्ष का मतलब हो गया, पंथ से तात्पर्य हो गया कि जो पूजा पद्धति है, पूजा पद्धति, उसके प्रति राज्य निरपेक्ष रहेगा, यानी राज्य किसी भी पूजा पद्धति का समर्थन नहीं करेगा, ऐसा इसका कहना है। ठीक है, पंथ निरपेक्ष पूजा पद्धति, जैसे हिंदुओं की पूजा पद्धति अलग है, क्रिश्चियन की अलग है, सिखों की अलग है, मुस्लिमों की पूजा पद्धति अलग है। उसी आधार पर यानी उन किसी भी पूजा पद्धति को ना तो राज्य बढ़ावा देगा और ना ही इसमें किसी तरह का कोई हस्तक्षेप करेगा। धर्मनिरपेक्ष का मतलब अलग होता है। धर्मनिरपेक्ष, धर्मनिरपेक्ष का मतलब हम कई अर्थों में ले सकते हैं। धर्म यानी चोरी नहीं करना, ये नैतिकता से रिलेटेड वर्ड है, यानी कि चोरी नहीं करना हमारा धर्म है, किसी की सहायता करना ये हमारा धर्म है। तो हम पूजा पद्धति के संदर्भ में जिस धर्म का इस्तेमाल करते हैं, जिस धर्म निरपेक्ष शब्द का इस्तेमाल करते हैं, वो न होकर वो कौन सा है, पंथ निरपेक्ष शब्द है। संविधान में उसके लिए कौन सा शब्द दिया गया है, पंथ निरपेक्षता शब्द यूज किया गया है। तो हम वापस आते हैं अपने प्रश्न पर। भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन धर्म निर-, धर्मनिरपेक्ष शब्द का सही भाव व्यक्त करता है? भारत में अनेक धर्म हैं, बिल्कुल है। भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, बिल्कुल है, किसी भी धर्म को वो अपना सकते हैं। धर्म अनुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, बिल्कुल निर्भर है, जैसे भी वो अपनी इच्छा से किसी भी धर्म को एक्सेप्ट कर सकता है। भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, यानी कि पंथ निरपेक्ष शब्द और धर्म निरपेक्ष। ठीक है, यहाँ हम धर्म निरपेक्ष शब्द को ध्यान में रखते हुए इस प्रश्न का आंसर देंगे। किसको? पंथ निरपेक्ष शब्द को ध्यान में रखते हुए। तो क्या है, राज्य का कोई धर्म नहीं है, किसी पूजा पद्धति का वो समर्थन नहीं करता है, किसी पूजा पद्धति का वो विरोध नहीं करता है। तो इस संदर्भ में इस प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है। ठीक है, अगला जो प्रश्न है हमारा, प्रश्न नंबर छह, भारतीय संविधान का कौन सा भाग, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? क्या कहलाता है? संविधान की आत्मा कहलाता है। प्रस्तावना, भारतीय संविधान का कौन सा भाग, भारतीय संविधान का ऐसा कौन सा भाग है जो क्या कहलाता है, जो संविधान की आत्मा के रूप में उसको जाना जाता है। ठीक है, संविधान की आत्मा कहलाता है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हम देखते हैं। क्या मूल अधिकार संविधान की आत्मा है? नहीं। राज्य की नीति निर्देशक तत्व? नहीं। उद्देशिका संविधान उपचारों का अधिकार? नहीं। उपचारों का अधिकार आर्टिकल बत्तीस में इसका उल्लेख किया गया है। राज्य की नीति के निर्देशक तत्व जो कौन से भाग में है? भाग चार में है और आर्टिकल छत्तीस से कहाँ तक है? इक्यावन तक इसका उल्लेख किया गया है। मूल अधिकारों का भाग तीन में आर्टिकल बारह से पैंतीस तक उल्लेख किया गया है। तो प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो आत्मा के रूप में आत्मा कौन सा कौन सा भाग कहलाता है? उद्देशिका। यानी कि जो संविधान की जो प्रस्तावना है, भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है वो क्या कहलाती है? वो संविधान की आत्मा कहलाती है। देखिए, थोड़ा सा हम इसको विस्तार से जान लेते हैं कि भारतीय संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा जाता है। के एम मुंशी, कौन? के एम मुंशी ने इसको क्या कहा? प्रस्तावना को। के एम मुंशी, के एम मुंशी ने इसे क्या कहा? के एम मुंशी ने इसको राजनीतिक जन्मपत्री कहा। क्या कहा? राजनीतिक जन्मपत्री। प्रस्तावना को, भारतीय प्रस्तावना को, संवैधानिक प्रस्तावना को क्या कह के पुकारा के एम मुंशी ने? राजनीतिक जन्मपत्री कहकर इन्हें, इन्होंने इसको संबोधित किया। सुभाष कश्यप ने कहा, सुभाष कश्यप, सुभाष कश्यप ने इसको कहा कि संविधान शरीर है। संविधान क्या है? संविधान को क्या कहा इन्होंने? शरीर कहा। संविधान शरीर है तो प्रस्तावना उसकी आत्मा। तो प्रस्तावना क्या है इसकी? प्रस्तावना उसकी क्या है? आत्मा। ये किसने कहा है? सुभाष कश्यप ने कहा है। दूसरा, दूसरे तरीके से भी इन्होंने परिभाषित किया है कि प्रस्तावना आधारशिला है। प्रस्तावना को इन्होंने आधारशिला बताया। आधारशिला, प्रस्तावना आधारशिला है तो फिर संविधान उस पर खड़ी क्या है? अटालिका है, अटालिका है।
ठीक है, सुभाष कश्यप ने दो परिभाषाएं दी हैं। संविधान को इन्होंने शरीर बताया है तो प्रस्तावना को आत्मा बताया है। उसी तरीके से दूसरी परिभाषा इन्होंने कही है कि प्रस्तावना आधारशिला है, यानी कि उसकी नींव है किसकी, संविधान की, और संविधान जो है उसका क्या है, अटालिका है, यानी कि उस नींव पर बनी हुई मंजिल है। तो आप भली भांति इसको समझ गए होंगे। तो इसका सही आंसर है भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाती है, तो वो कौन सी कहलाती है, उद्देशिका। ठीक है, अगला हमारा प्रश्न है, अगला प्रश्न है सातवां प्रश्न, और ये है कि बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में शब्द जोड़े गए। ठीक है, शब्द जोड़े गए, कौन से शब्द जोड़े गए? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा प्रस्तावना में शब्द जोड़े गए समाजवाद, ग्राम स्वराज, पंथ निरपेक्षता, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। ठीक है, तो बयालीसवें संविधान संशोधन का मैं जिक्र पहले ही कर चुका हूं कि बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में हुआ था ये, और उस समय देश की प्राइम मिनिस्टर कौन थी, इंदिरा गांधी थी। तो उस समय ये संविधान संशोधन किया गया था और उस उसमें प्रस्ता उस समय प्रस्तावना में तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवाद, पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। तो इसमें कौन कौन से शब्द हैं? समाजवाद है इसमें, ठीक है, ग्राम स्वराज नहीं जोड़ा गया था, पंथ निरपेक्षता जोड़ा गया था, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पहले से ही था। तो एक और तीन इसका सही आंसर है, बी आंसर इसका सही करेक्ट आंसर है। ठीक है, देखिए संविधान संशोधन के हम यदि कानूनी विवादों की बात करते हैं तो प्रारंभ में जब बेरुबारी वाद आया था 1960 में, उस समय इसका विवाद स्टार्ट हुआ था। उस समय बेरुबारी वाद और गोलकनाथ वाद में प्रस्तावना को संविधान का पार्ट नहीं माना गया था, और जब संविधान का पार्ट ही नहीं है प्रस्तावना तो उसमें संशोधन संभव नहीं था। फिर 1973 में केशवानंद केशवानंद भारती बनाम भारत संघवाद जब वाद आया, उसमें कहा कि कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का अंग है, और इसलिए 1976 में पहली बार प्रस्तावना में क्या किया गया, संविधान संशोधन किया गया। और ध्यान रखिए दोस्तों, सिर्फ एक ही बार प्रस्तावना में संविधान संशोधन हुआ है, और वो कब हुआ है, 1976 में हुआ है। कौन से संविधान संशोधन से हुआ है, वो बयालीसवें संविधान संशोधन से हुआ है। उसमें तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवाद, पंथ निरपेक्षता और अखंडता शब्द जोड़े गए थे। मैं फिर से आपको कह देता हूं दोस्तों, इन सभी प्रश्नों को करने के लिए आपको प्रस्तावना याद होना आवश्यक है, क्योंकि आजकल प्रस्तावना में सीक्वेंस वाले प्रश्न पूछे जाने लगे हैं। ठीक है, यानी कि एक क्रम वाला कि चार शब्द आपको दे देंगे कि इन्हें प्रस्तावना के अनुसार सही क्रम में सजाइए, तो आप तभी कर पाओगे जब आपको प्रस्तावना याद होगी। ठीक है, तो अगला हमारा प्रश्न है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मअर्पित भारतीय संविधान की प्रस्तावना में शब्द सम्मिलित नहीं थे, सम्मिलित नहीं थे। तो जाहिर सी बात है दोस्तों, इसे आप आराम से कर पाओगे। कौन सा शब्द नहीं था इसमें? सिर्फ गणराज्य शब्द, ओ सॉरी, उस समय कौन सा शब्द, छब्बीस छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास की हम बात कर रहे हैं कि उस समय जो प्रस्तावना अस्तित्व में आई थी उसमें कौन से शब्द सम्मिलित नहीं थे, नहीं थे। ये शब्दों पर विशेष ध्यान दिया करो, इनको अंडरलाइन कर लिया करो कि नहीं थे। यहाँ पे स्टूडेंट्स हम एक प्रश्न आते हुए भी हम गलत कर देते हैं। तो कौन से शब्द नहीं थे? समाजवादी नहीं था, पंथ निरपेक्षता नहीं था, अखंडता नहीं था। जिसे कौन से संविधान संशोधन से जोड़ा गया था, कमेंट्स करके बताइए दोस्तों। और इसका सही आंसर है एक दो तीन, ये तीनों शब्द उस समय नहीं थे और गणराज्य शब्द उस समय था और ये बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़े गए थे। अगला हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर नौ, और प्रश्न है भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है। लौकिक सार्वभौमिकता है, भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना क्या है? संविधान की प्रस्तावना प्रस्तावना आरंभ होती है। कहाँ से आरंभ होती है? ऐसे प्रस्तावना में ऐसे कौन से शब्द हैं जो लौकिक सार्वभौमिकता को क्या करते हैं, परिभाषित करते हैं? प्रजातांत्रिक भारत शब्दों में नहीं, जनता के जनतंत्र शब्दों में, जनता के लोकतंत्र शब्दों में, हम भारत के लोग शब्दों में। ठीक है, तो जो प्रस्तावना की जो शुरुआत होती है वो यहीं से होती है। हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को। ठीक है, तो यहाँ कहाँ से स्टार्ट हो रही है? हम भारत के लोग, और हम भारत के लोग यही वो लाइन है जो भारत में लौकिक सार्वभौमिकता को स्थापित करता है।
इसका तात्पर्य ये हो गया कि सभी व्यक्ति पूर्णतः और समान रूप से क्या है, मानव है। क्या है? मानव है। ये सिद्धांत सार्वभौमिकता के नाम से जाना जाता है। इस सिद्धांत के अनुसार सभी व्यक्तियों को उनके मानव अधिकार समान रूप से बिना किसी विभेद के उपलब्ध होंगे, यानी किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। सभी के लिए एक ही कानून होगा, एक ही तरीका होगा, सभी को राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक न्याय दिए जाएंगे, सभी को पांच प्रकार की स्वतंत्रताएं दी जाएगी, सभी को दो प्रकार की समानताएं दी जाएगी और एक प्रकार के भ्रातृत्व का भाव दिया जाएगा। तो प्रस्तावना में कौन सा शब्द है? हम भारत के लोग शब्द है, जो क्या करता है, इसको परिभाषित करता है या इस, आ, इसका भाव बताता है। अगला हमारा प्रश्न है जो आज का अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित विवादों में से निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? कौन सा था वो? बेरुबारी विवाद, ए के गोपालन विवाद, प्रिवी पर्स विवाद, केशवानंद भारती विवाद। देखिए, बेरुबारी विवाद आया 1960 में, इनका कभी-कभी क्रम भी पूछ लिया जाता है। ए के गोपालन विवाद आया 1967 में, प्रिवी पर्स आया था 1973 में। प्रिवी पर्स ये राजा महाराजाओं से संबंधित था, ठीक है, और ये चौबीसवें संसद चौबीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको हटाया गया था। और इसी के विरोध में जब सरकार ने चौबीसवां संशोधन कर राजाओं का जो प्रिवी पर्स था, यानी कि उनका जो जेब खर्च जो सरकार के द्वारा मिलता था, उसको चौबीसवें संविधान संशोधन के तहत हटा दिया गया था। और इसी के विरोध में 1973 में राजाओं ने प्रिवी पर्स नाम से राजाओं ने एक न्यायालय में केस दायर किया था और उसी से संबंधित है प्रिवी पर्स विवाद। इसके बाद केशवानंद भारती विवाद ये आया 1973 में, ठीक है। तो इसका सही आंसर है केशवानंद भारती विवाद, क्योंकि इसी समय केशवानंद भारती विवाद इसी में प्रस्तावना को क्या माना गया था, संविधान का अंग माना गया था, और प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का क्या माना गया था, हिस्सा माना गया था। और इसी में केशवानंद भारती में ही क्या दिया गया था, बेसिक स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर शब्द का कंसेप्ट दिया गया था। बेसिक स्ट्रक्चर यानी कि मूल ढांचे का, कौन से शब्द का, मूल ढांचे का जो कॉन्सेप्ट था, जो अवधारणा थी, मूल ढांचे की अवधारणा, वो इसी वाद में दी गई थी, केशवानंद भारती विवाद में ही। तो दोस्तों, देखिए, मैं आपको फिर से कहता हूँ कि यदि आपको प्रस्तावना एक्यूरेट याद है, आप कहीं भी इसको चिपका लीजिए, या सुबह जैसे रोज़ हनुमान चालीसा वगैरह पढ़ते हैं और हनुमान चालीसा हमें याद हो जाती है, तो आपके पास अभी समय है, लगभग अभी मई में एग्ज़ाम होगा तो मार्च अप्रैल लगभग आपके पास दो महीने का समय है, तब तक आपको आराम से याद हो जाएगी। आप किसी को भी सुनाइए, कैसे भी याद कीजिए, लेकिन इस प्रस्तावना को आप कंठस्थ कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।